बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel Bilal programmer. आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं user define and pre define कि हमारे पास user define और predefine क्या होता है। हम लोग java की सीरीज़ को पढ़ रहे हैं, java programming को। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी किया होगा। अगर नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के आइकन को प्रेस करें ताकि आपके पास आने वाली लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सकें। और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा वीडियोस को, प्लेलिस्ट को, ताकि आपको अच्छा इसका बेनिफिट मिल सके, ताकि जिसके साथ लोग शेयर करेंगे उसको भी बेनिफिट इसका मिल सके। हम लोग पढ़ते हैं user define and pre define. सबसे पहले आप लोग एक बात जा, जान लें कि आप लोगों ने रटा नहीं लगाना, किसी भी चीज़ को रटा नहीं लगाना। आप लोग बिल्कुल भी रटा लगाएंगे तो प्रोग्रामिंग नहीं कर सकेंगे, प्रोग्रामिंग आप लोग भूल जाएंगे। रटा नहीं लगाना, चीज़ों को समझना है जस्ट। हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में constant, keywords और identifier को देखा था। आज हम लोग user define और predefine को बात को देखेंगे। सबसे पहले अगर मैं बात कर लूँ user define की, इसी के अंदर हम लोग लिखेंगे user define. मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर user define. User define से मुराद क्या लेते हैं? यूज़र जो आप यूज़ कर रहे हैं, मैं हूँ एक यूज़र यूज़ करूँ, जो चीज़ें मैं यूज़ यूज़ कर रहा हूँ वो user define है। मैं क्या यूज़ किया, मैंने इंट लिखा इक्वल टू फाइव कर दिया, मेरी मर्जी, मैंने इंट लिखा ए लिखा, मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ variable, ऐसे भी लिख सकता हूँ, ऐसे भी लिख सकता हूँ variable, ऐसे भी लिख सकता हूँ, मेरी मर्जी है, मैंने जो मर्जी लिखा, मैं एक user define हूँ। फिर सेम एज it इसी चीज़ को मैं कॉपी करके कंट्रोल सी करके और इस यहाँ पर आकर इसको पेस्ट कर दूँ और प्रोग्राम अपने को एग्जीक्यूट करूँ, then मुझे वो आउटपुट दे देगा। देगा तो फाइव, जस्ट एक ही लिखा तो तब भी फाइव, इतने करेक्टर लिख दिए, एक variable बना दिया, ये भी मेरे पास जो है वो फाइव जो है फाइव आ गया इसका आंसर। तो ये हो गया user define जो मैंने लिखा है। कोई भी variable किसी भी टाइप का मैं लिख दूं वो हो जाएगा user define जो यूज़र ने किया हुआ है। और बात कर लेते हैं अब हम लोग इसको जो है वो रिमूव कर देते हैं। हम लोग अब बात करते हैं यहाँ पर user define, ये हो गए predefine. Predefine से मुराद जो ऑलरेडी डिफाइन किए गए हुए वर्ड्स हैं, ऑलरेडी कंपाइलर को पता है कि भाई predefine, predefine जिस तरह इंट है, I N T int या predefine, हम लोग इंट को चेंज नहीं कर सकते, किसी सूरत चेंज नहीं कर सकते। हम लोग ये नहीं कर सकते इंट की जगह डबल टी कर दें या इसके पहले आई को बड़ा कर दें, आई को बड़ा कर दें, एन को छोटा कर दें और फिर हम लोग जो है वो टी लिख दें, ये गलत हो जाएगा, वो कह देगा, मानेगा नहीं इस चीज़ को। जो ऑलरेडी कंप्यूटर के अंदर कंपाइलर के अंदर वर्ड्स बताए गए हैं वही हमारे पास होते हैं predefine. जिस तरह हम लोगों ने ये पढ़ा था, ये हमारे पास क्या है, ये keywords हैं और keywords को ही predefine कहते हैं। ये याद रखना, समटाइम एमसीक्यूज पूछ लेते हैं, पेपर्स के अंदर आ जाता है क्या जो keywords होते हैं क्या वो user define है या predefine है। वो predefine होते हैं, keywords predefine होते हैं। ये सारे if, switch, int, character, float, इनको चेंज नहीं कर सकते हम लोग। ये हमारे पास क्या होते हैं, ये हमारे पास predefine होते हैं। जिस तरह हमारे पास इंट हो गया, करेक्टर हो गया, फ्लोट हो गया, डबल हो गया, ये सारे predefine होते हैं। user define जो user define करे। तो उम्मीद करता हूँ आपको दोनों की समझ आ गई होगी। तो हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। अपना ख्याल रखें, तो हमें याद रखें। अल्लाह हाफिज़।